तो इस card trick को करने के लिए मुझे सिर्फ तीन CRDS का जरूरत है, जिनमें से एक कार्ड है द एस ऑफ स्पेड्स। अब ये जो एस ऑफ स्पेड्स है ये एक मैजिकल कार्ड है, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। तो अगर मैं एस ऑफ स्पेड को लेता हूँ तो जिस तरीके से नीचे रखता हूँ एंड सिंपली अभी अगर मैं ऐसे स्नैप करूँ तो वो जो एस ऑफ स्पेड है वो जंप होके ऊपर आ जाता है। अगर मैं फिर से ये जो एस ऑफ स्पेड है इसको लेता हूँ, ऐसे नीचे रखता हूँ एंड फिर से अगर मैं स्नैप करूँ तो वो वापस से जंप होके ऊपर आ जाता है। वन मोर टाइम ट्राई करते हैं, इसको मैं फिर से नीचे रखता हूँ, स्नैप करता हूँ, ये जंप होके ऊपर आ जाता है। तो अभी आप सोच रहे होगे कि हो सकता है ये जो तीनों CRDS हैं ये तीनों ही एस ऑफ स्पेड है। तो एक्चुअली आप सही हो, यहाँ पे ये रहा पहला एस ऑफ स्पेड, ये रहा दूसरा एंड ये रहा तीसरा एस ऑफ स्पेड्स। बट जैसा कि आप सभी को पता है मैजिक जो होता है वो एक इल्यूजन होता है। तो अभी तक जो एसेस मैं आपको दिखा रहा था वो एक इल्यूजन था। इस इल्यूजन को ब्रेक करने के लिए अगर मैं सिंपली CRDS को ऐसे स्पिन करूँ एंड फिर फाइनली एक बार स्नैप करूँ तो हम नोटिस करोगे यहाँ पे जो तीनों CRDS हैं ये है द क्वीन ऑफ हार्ट्स। तो ये रहा पहला क्वीन ऑफ हार्ट्स, ये रहा दूसरा queen of hearts and finally ये रहा तीसरा क्वीन ऑफ हार्ट्स। ओके, तो ये वाला जो card trick है ये करना बहुत ज़्यादा सिंपल है एंड साथ ही साथ इसको करने के लिए आपको सिर्फ तीन CRDS चाहिए होगा। अभी जो तीन CRDS है वो मैं बता देता हूँ कौन से CRDS है। तो यहाँ पे मेरे पास दो क्वीन ऑफ हार्ट्स है और एक एस ऑफ स्पेड्स है। तो आपको दो आइडेंटिकल कार्ड लेना है और एक कोई भी आप रैंडम कार्ड ले सकते हो। मैंने यहाँ पे एस ऑफ स्पेड्स लिया। फिर सेटअप करने के लिए आप क्या करोगे, दोनों क्वींस के बीच में जो हमारे एस ऑफ स्पेड है उसको रख देना है एंड फिर आप ट्रिक को करने के लिए रेडी हो। आप क्या करोगे, आप स्पेक्टेटर को बोलोगे कि यहाँ पे मेरे पास तीन CRDS है, तो आप ऐसे शो करोगे वन टू थ्री एंड फिर आपको एक डबल लिफ्ट करना है। अब डबल लिफ्ट करने का जो टेक्निक है वो मैं आपको बता देता हूँ, यही टेक्निक हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो आपको जिस तरीके से इंडेक्स फिंगर और थंब से तीनों CRDS को पिंच करोगे और आपका जो थंब है वो क्या करेगा, वो कुछ इस तरीके से ये जो ऊपर के दोनों कार्ड है उसको ऐसे पुश करेगा एक साथ, ठीक है। तो यहाँ पे दो कार्ड मैं पुश कर रहा हूँ, तो आप ऐसे प्रेशर देते हो और थंब से कुछ इस तरीके से आपको पुश करना है। तो आप जब करोगे तो आपको पता चल जाएगा करना काफ़ी सिंपल ही है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। आप सिंपली ऐसे प्रेशर देके जब पुश करोगे तो दो कार्ड जो है इजीली एक साथ पुश हो जाएगा। तो आप ऐसे पुश करोगे एंड फिर आप इसको फ्लिप करोगे, दिखाओगे कि मेरे पास यहाँ पे एस ऑफ स्पेड्स है जो कि एक मैजिकल कार्ड है। फिर आप क्या करोगे, आप दोबारा से सेम टेक्निक से आप दो कार्ड पुश करोगे, तो यहाँ पे दो कार्ड है एंड पुश करने के बाद आप क्या करोगे, आप ये जो एस ऑफ स्पेड है इसको आपको फ्लिप करना है एंड कुछ इस तरीके से जो ऊपर का कार्ड है जो कि क्वीन है उसको नीचे रख देना है एंड फिर आप स्नैप करोगे और बताओगे कि जो एस ऑफ स्पेड्स है वो जंप होके ऊपर आ चुका है। तो सेम चीज़ आप दोबारा रिपीट करोगे, बट इस बार आपको क्या करना है, एस ऑफ स्पेड को आपको फ्लिप करना है एंड वापस से एक साथ दो कार्ड लिफ्ट करना है, मतलब पुश करना है एंड फिर ये जो दोनों कार्ड है इसको एज इन वन, तो आप ऐसे सिंपली बोलोगे कि ये जो एस ऑफ स्पेड है इसको मैं लेता हूँ, तो यहाँ पे मैं दो कार्ड ले रहा हूँ एक साथ, तो ऐसे पुश करके दो कार्ड लेता हूँ और उसको नीचे रखते हो एंड फिर आप स्नैप करोगे एंड आप दोबारा से डबल को जिस तरीके से पुश करोगे तो यहाँ पे मैं फिर से दो कार्ड पुश कर रहा हूँ। एंड पुश करने के बाद आप शो करोगे जो एस ऑफ़ स्पेड है वो फिर से ऊपर आ चुका है। ओके एंड अभी यहाँ पे डबल है ऑफ़ कोर्स तो आप दोबारा से ये जो डबल है इसको आपको पुश करना है। एंड फिर आप फ्लिप करोगे एंड वापस से जो एस ऑफ़ स्पेड है उसको नीचे रखोगे, जो कि असल में क्वीन है। एंड फिर ये जो एस ऑफ़ स्पेड है वो वापस से जंप होके ऊपर आ जाएगा। तो ये जो पूरा एम्बिशियस रूटीन है, इसको मैं तीन बार करता हूँ। एंड फिर आप एक रिवर्स काउंट करोगे। एट द सेम टाइम आप बता रहे हो स्पेक्टेटर को कि हो सकता है आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे जो तीनों कार्ड्स है वो एस ऑफ़ स्पेड है। तो मैं इसे रिवर्स काउंट करता हूँ वन टू थ्री इससे जो एस ऑफ़ स्पेड है वो बॉटम में चला जाता है, ठीक है? एंड रिवर्स काउंट करने के बाद मैं क्या करता हूँ, मैं को जिस तरीके से शो करता हूँ। तो ये रहा पहला एस फिर मैं ऊपर का जो कार्ड है उसको स्लाइड करके निकालता हूँ, फिर मैं दोबारा उसी एस को दिखाता हूँ बॉटम एस को एंड फिर सेकंड कार्ड एंड फिर थर्ड कार्ड तो मैं फॉल्स शो करता हूँ, ऐसा स्पेक्टेटर को लगता है कि ये तीन एस है बट वो जो है मैं सिर्फ़ सिंपली बॉटम का ही एस दिखाता हूँ ओके इसके बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आपको शो करना अभी जो एस ऑफ़ स्पेड है वो ऊपर आ चुका है तो अभी आपको शो करना है कि ये जो तीनों कार्ड्स है, ये तीनों क्वीन ही है। तो शो करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं सिंपली वापस से दोनों कार्ड एक साथ पुश करता हूँ थंब से। तो मैं थंब से वापस से प्रेशर देके दो कार्ड एक साथ पुश करता हूँ एंड फिर मैं पहला क्वीन दिखाता हूँ ओके एंड फिर ये फ्लिप करके दो कार्ड एक साथ, ये जो ऊपर का एस है इसको टेबल पे रख देता हूँ। फिर आप सिंगल कार्ड पुश करते हो, सिंगल कार्ड दिखाते हो एंड फिर सिंगल कार्ड ओके तो यही है पूरा रूटीन। जब आप इसको फास्ट करते हो देखने में कुछ इस तरीके का लगता है। तो पहले आप डबल लिफ्ट करते हो, एस को दिखाते हो, ऊपर का क्वीन को आपको नीचे रखना है, एस ऊपर आ गया। फिर आप डबल लिफ्ट करके कुछ इस तरीके से नीचे रखते हो एस को, असल में आप दो कार्ड रख रहे हो, तो फिर आप दोबारा डबल लिफ्ट करते हो एंड एस जो है वो ऊपर आ चुका है, ये डबल है। एंड फिर आप फ्लिप करोगे, इसको नीचे रखोगे एंड फिर से एस ऊपर आ चुका है। फिर आप एक रिवर्स काउंट करते हो, अभी आप बॉटम का एस को ही तीन बार शो करते हो, वन ऊपर का कार्ड लेना है, टू थ्री एंड फिर फाइनली आप दो कार्ड ऐसे लिफ्ट करोगे, दोनों कार्ड एक साथ एंड ये रहा पहला क्वीन, ये रहा दूसरा क्वीन एंड ये रहा तीसरा क्वीन ओके तो यही है पूरा ट्रिक। इसको करने के लिए सिर्फ़ तीन कार्ड चाहिए, अच्छे से इसको प्रैक्टिस करके ही परफॉर्म करना। एंड या दैट्स इट. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना। चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching.